हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज हम क्लास टेंथ स्टूडेंट्स के लिए science में चैप्टर ट्वेल्व Electricity से मोस्ट important questions को देखेंगे, जो कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन 2021 में डेफिनेटली पूछे जाएंगे। टोटल 14 क्वेश्चंस हैं, तो इन्हीं 14 में से ही आपके एग्जामिनेशन में आ जाएंगे और इसमें Numericals भी शामिल है। और जो भी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस होंगे तो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को मैं अच्छे से आप लोगों को समझा भी दूंगा ताकि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। यदि आप भूल गए हो, आपने पढ़ा है, तो इसमें आपका रिवीजन भी हो जाएगा। और भी चैप्टर्स के अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो उसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, उस पर क्लिक करके आप उन चैप्टर्स के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देख सकते हो जो कि आपके एग्जामिनेशन में आएगा। तो चलिए सभी क्वेश्चंस को हम यहाँ पे देखते हैं।
बच्चों, अब science की फाइनल प्रैक्टिस का समय आ गया है। थ्री आवर्स के मैक्सिमम सैम्पल पेपर्स आपको लगाने हैं बस, वो भी सिर्फ EDUCART के, क्योंकि वहाँ आपको सिर्फ रिड्यूस सिलेबस पे हंड्रेड परसेंट आने वाले पैटर्न पे स्ट्रिक्टली पेपर्स मिलेंगे। EDUCART सैम्पल पेपर्स हर कोई रिकमेंड इसलिए भी कर रहा है क्योंकि लास्ट टू ईयर से उनकी बुक से forty to fifty percent paper board में फंसता है। तो क्यों रिस्क ले, क्यों ना इसे हम खरीद ले, जब पता है कि सब कुछ एक बुक से मिल रहा है और तैयारी भी बेस्ट हो जाएगी। अगर और भी कोई बुक आपने अगर ख़रीद ली है तो भी EDUCART का एटलीस्ट science और maths का सैम्पल पेपर डेफिनेटली ले लेना आपकी प्रैक्टिस के लिए। आपका कॉन्फिडेंस फिफ्टी परसेंट ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा उनकी बुक से पढ़ के। तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे मैंने दे रखा है, आप इसे बाई कर सकते हो।
क्वेश्चन नंबर वन है define Ohm's law. Ohm's law को इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि state the law that gives the relationship between the potential difference, potential difference को हम लोग वी से डिनोट करते हैं, across the two ends of a conductor and the current I, current को आई से रिप्रेजेंट करते हैं, फ्लोइंग थ्रू इट। तो दोनों में से कुछ भी तरीके से पूछे आपको समझ आना है कि ये हमें ओम्स लॉ ही लिखने के लिए बोल रहा है। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि ओम्स लॉ कितने सालों में यहाँ पे आया हुआ है, तो लगभग हर साल ये रिपीटेड रहते हैं, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, पंद्रह, लगभग सभी सालों में आया हुआ है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये ओम्स लॉ, आप लोग को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। तो ओम्स लॉ क्या होता है ऑलरेडी आपने समझा हुआ होगा, तो इस वजह से मैं आपको ये ओम्स लॉ नहीं समझा रहा हूँ। जो भी Numericals होगा तो Numericals वाले क्वेश्चंस को मैं अच्छे से आप लोगों को समझा दूंगा, ठीक है। बस आप लोग सभी क्वेश्चंस का या तो आप स्क्रीनशॉट करके रख सकते हो या फिर अपनी कॉपी में नोट्स बना के रख सकते हो। इसके बाद दूसरा है state Joule's law of heating. ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये भी लगभग आप देख सकते हो cbse में लगभग हर साल में आता है, ठीक है, चाहे बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, लगभग सभी साल में आया हुआ है। तो जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है Electricity चैप्टर का, तो ये आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। Ohm's law, Joule's law of heating, okay, ये दोनों आप लोग कभी भी ना छोड़े। इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन भी हमें लिखना है। और एक क्वेश्चन इसमें और शामिल है कि name one device which works on this principle, एक डिवाइस का नाम बताना है जो कि इस प्रिंसिपल के साथ वर्क करता हो। तो इसका भी आंसर मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग क्या होता है, इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होता है, ये फॉर्मूला होता है जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग का।
H is equal to I square R T. और यहाँ पे इसका एक जो प्रिंसिपल का नाम लिखना था, एक डिवाइस का नाम लिखना जो कि प्रिंसिपल के अनुसार वर्क करता है, तो यहाँ पे मैंने वो भी लिख दिया है। तो, अ, क्वेश्चन नंबर टू ही हम लोग का हो जाता है। अब आगे आते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री में। क्वेश्चन नंबर थ्री है, why is the tungsten used almost exclusively for filament of electric lamps. इस क्वेश्चन को इस तरह से पूछा जा सकता है कि why is tungsten used for the filament in electric bulb. जो इलेक्ट्रिक बल्ब होता है तो उसमें टंगस्टन का ही हम लोग फिलामेंट के रूप में क्यों यूज़ करते हैं। तो ये आंसर आपका वन मार्क्स में एग्जामिनेशन में आ सकता है। और cbse में ये भी देखो कई कई सालों में जो है ये क्वेश्चन आया हुआ है और इस क्वेश्चन को असर्टेशन रीजन में भी दे सकता है, ठीक है। तो ध्यान में रखना है कि, अ, ये क्वेश्चन जो है आप लोग का काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये खास करके जो इलेक्ट्रिक बल्ब होता है तो उसमें टंगस्टन मेटल का ही हम लोग यूज़ करते हैं, तो ये आप ध्यान में रखें, ठीक है। और क्यों यूज़ करते हैं तो इसके पीछे का यहाँ पे वजह भी दिया हुआ है, क्योंकि इसमें क्या होता है मेल्टिंग पॉइंट इसका हाई होता है इस वजह से। चलो ये हो गया एक हम लोग का क्वेश्चन नंबर, अ, थ्री। नेक्स्ट आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में, डिफाइन इलेक्ट्रिक पावर। ये भी आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इलेक्ट्रिक पावर, जिस तरह से Joule's law of heating important है, ओम्स लॉ इंपॉर्टेंट है, इसी तरह से इलेक्ट्रिक पावर है। तो पहले तो हमें इलेक्ट्रिक पावर को डिफाइन करना है। इसके बाद एक क्वेश्चन और पूछा गया है कि a device of resistance R is connected across a source of V voltage and draws a current I, derive an expression for power in terms of voltage and resistance. तो यहाँ पे जो पावर होता है उसका पावर का डेराइवेशन हमें निकालना है, तो, अ, डेराइव भी मैंने यहाँ पे करके दिखा दिया है और पावर क्या होता है इसके बारे में भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। यानी कि आपको ये वाला फॉर्मूला निकालना है, P is equal to V I और एक और होता है P is equal to V square by R. तो ये वाला फॉर्मूला आप लोग को निकाल के दिखाना है। और पावर का यूनिट भी कई बार वन मार्क्स में पूछता है, तो पावर का यूनिट क्या होता है, वाट होता है। तो ये सब सारी चीज़ें आप लोग ध्यान में रखें। नेक्स्ट आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन फाइव है कि what is an ammeter, ammeter क्या होता है and how is it connected in a circuit, और सर्किट में इसे किस प्रकार से कनेक्ट किया जाता है। तो ये भी कई बार हमारे एग्जामिनेशन में आता है, चाहे वो एमसीक्यू हो, वन मार्क्स में हो, किसी भी वे में एमीटर से रिलेटेड आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो एमीटर के बारे में भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है और किस प्रकार से हम लोग किसी सर्किट में कनेक्ट करते हैं, तो सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं एमीटर को, ध्यान में रखना इस चीज़ को, तो ये भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ओके। अब हम नेक्स्ट आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में। सिक्स के आगे जितने भी क्वेश्चन हैं सारे ही Numericals हैं और आपके एग्जामिनेशंस में इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से दो से तीन क्वेश्चंस Numericals में जरूर आएंगे, तो आप लोग Numericals अच्छे से ज़रूर कर लेना। और ऐसा नहीं कि एग्जामिनेशंस में Numericals बहुत ज़्यादा हार्ड आता है, आप आराम से सॉल्व कर सकते हो, बस आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। दो हज़ार बीस में जो जो क्वेश्चंस आए हुए हैं तो वो भी अभी मैं आप लोग को बताऊंगा और समझाऊंगा। एकदम बेसिक से स्टार्ट करूंगा। जिन बच्चों को अभी तक कुछ भी समझ में नहीं आया है इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से Numericals, तो उनको भी समझ में आ जाएगा, और जिन्होंने पढ़ लिया है तो उनका रिवीजन हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन है study the following electric circuit and find. Question one दिया हुआ है the current flowing in the circuit, और क्वेश्चन नंबर टू है The potential difference across 10 ohm resistors. यहाँ पे दिया हुआ है एक इलेक्ट्रिक सर्किट, तो इसे स्टडी करना है। स्टडी करने के बाद हमें पहले निकालना है करंट। तो आपने ओम्स लॉ पढ़ा हुआ होगा, V is equal to क्या होता है, आई आर. तो यहाँ पे करंट हमें निकालने के लिए बोला गया है, यानी कि इस आई का वैल्यू फाइंड करने के लिए बोला है, क्योंकि करंट को हम लोग आई से डिनोट करते हैं, तो आई हमें ये निकालना है। और आई का फॉर्मूला क्या हो जाएगा इस तरह से, V बाई आर. ठीक है, इस वाले इक्वेशन से हम आई का यहाँ पे फॉर्मूला निकाल लिए, V Y is equal to V by R. अब ये जो V है इसका वैल्यू यहाँ पे देख लो दिया हुआ है तीन वोल्ट, और ये R है ये हमें पहले निकालना है, यानी कि इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस हम पहले निकालेंगे। तो इसे निकालने के लिए क्या करेंगे, इन दोनों को हम डायरेक्ट प्लस कर देंगे, यानी R is equal to ten plus twenty. अब हम डायरेक्ट इस तरह से प्लस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये है सीरीज में। सीरीज में कब होता है, जब करंट डिवाइड नहीं होता हो। जैसे कि यहाँ से सपोज करो ऐसे करंट आया तो यहाँ पे भी आया और इधर भी आ गया, यहाँ पे करंट डिवाइड नहीं हुआ तो ये हो गया सीरीज में। ओके, तो पैरेलल वाला भी क्वेश्चन आएगा तो वो भी अभी आप लोग को मैं बताऊंगा। तो देखो इसका सॉल्यूशन में भी मैंने किया हुआ है। जो ये टेन ओम है और ट्वेंटी ओम है ये कनेक्टेड है सीरीज में, तो इस तरह से हम लिख देंगे कि ten ohm and twenty ohm are connected in series. तो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस क्या होगा, तो सीरीज हम लोग ले रहे हैं इस वजह से हमने यहाँ पे आर एस लिखा हुआ है, सीरीज के लिए आर एस लीजिएगा और जब पैरेलल होगा तो आर पी ले लेना। ओके, और यहाँ पे इन दोनों को हम प्लस कर दिए। अगर हम एक को हम आर वन मान ले, ये जो टेन ओम, ओम है इसको हम आर वन मान लिए और इसको मान लिए are to, तो R one plus R two यानी टेन ओम प्लस ट्वेंटी ओम, इन दोनों को हम प्लस कर देंगे। तो यही किए हुए हैं, देखो ten plus twenty that means कि थर्टी। तो यहाँ से हमने आर का वैल्यू फाइंड कर लिया। अब ऊपर में मैंने आप लोग को आई का फॉर्मूला बताया था V बाई आर, तो यही वाला फॉर्मूला हम लिख लिए। V का वैल्यू मैंने आप लोग को ऊपर में दिखाया था थ्री था, तो यहाँ पे देख लो मैं फिर से एक बार आप लोग को दिखा दे रहा हूँ, ये जो थ्री था इसको हम V के जगह पे लिख दिए और R का वैल्यू जो अभी हमने यहाँ पे निकाला इसको यहाँ पे पुट कर दिए। इसको हम कैंसिल किए तो थ्री टेन जा थर्टी हुआ, यानी कि वन बाई टेन आ जाएगा, तो ये वन बाई टेन हो गया। अब इस तरह से लिखा हुआ है, नीचे में एक ज़ीरो है, दैट मीन्स कि एक डिजिट के पहले पॉइंट लग जाएगा और इसके पहले एक ज़ीरो लगा दिया जीरो पॉइंट वन। और करंट का जो यूनिट होता है वो होता है एम्पियर, तो ए लिख दिए। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन। इसी में एक और क्वेश्चन दिया हुआ था जिसमें हमें पोटेंशियल डिफरेंस निकालना था और इसमें जो आर का वैल्यू दिया हुआ है, रेसिस्टर जो लेना है वो टेन ओम का लेना है, यानी इसके लिए हमें भी फाइंड करनी है। तो इसमें भी सेम वही फॉर्मूला यूज करेंगे। Okay, potential difference across ten ohm resistors लिख लिए और V is equal to I R formula होता है, इसे यहाँ पे लिखे हुए हैं। आई का वैल्यू तो अभी हमने फाइंड किया वन बाई टेन, तो इसे लिख लिए और आर का वैल्यू भी हमने यहाँ पे टेन लिख लिया। ठीक है, अब ये टेन हम लोग आर का वैल्यू क्यों लिए हुए हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे टेन ओम रेजिस्टर्स के लिए निकालने के लिए बोला गया है। ओके, ओम में जब भी रहता है तो ये क्या होता है, रेजिस्टेंस, और यहाँ पे आर का वैल्यू कितना दिया हुआ है टेन, आई का वैल्यू वन बाई टेन, ये टेन टेन कैंसिल हो गया, दैट मीन्स कि वन वोल्ट आंसर हो गया। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स।
अब चलो यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। अब इसमें भी हमें निकालना बस करंट ही है, तो करंट को हम लोग कैसे निकालेंगे, इसमें देखो चार रेसिस्टर दिया हुआ है, ये देख लो यहाँ चार रेसिस्टर दिया हुआ है। तो इसको बनाने का प्रोसेस मैंने भी आप लोग को ऊपर में समझाया, आप लोग बस ध्यान में रखना कि जो करंट है अगर डिवाइड हो जाए तो वहाँ पे वो पैरेलल होगा, अगर डिवाइड नहीं है तो वो सीरीज में जाएगा, ठीक है। अब जैसे सपोज करो मैंने यहाँ पे जो सॉल्यूशन लिखा हुआ है पहले यहाँ पे लिख लिया है equivalent resistance the given network. यहाँ पे ये, ये जो सीरीज दिया हुआ है, सपोज कर लो कि जो सर्किट दिया हुआ है ये एक नेटवर्क की तरह ही है, तो इस वजह से यहाँ पे लिखे हुए हैं equivalent resistance the given network. अब यहाँ से हम इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकाल रहे हैं, तो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस कैसे निकालेंगे तो इसे आप अच्छे से ज़रूर समझे। अब देखो ये पैरेलल में है, पैरेलल में कैसे है, ये कैसे आया, इसको पहले आप लोग को मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। इसमें आप लोग ये जो टेन है, ठीक है, सपोज करो यहाँ से समझो, सपोज करो यहाँ से करंट आया ऐसे, ठीक है, यहाँ से करंट आया ऐसे, और यहाँ पे आने के बाद इस वाले पॉइंट के पास आने के बाद ये दो भाग में डिवाइड हो गया, एक इधर और एक इधर। तो यहाँ से ये एक बार पैरेलल हो जाएगा और एक हो जाएगा सीरीज में, ठीक है। यहाँ से ये सब जो आ जाएगा ये हो जाएगा सीरीज में, और एक जो बच जाएगा वो हो जाएगा पैरेलल, ओके। जब भी करंट डिवाइड होता है तो वो होता है पैरेलल, और आगे अगर चलता जाएगा करंट आगे यहाँ पे आते जा रहा है तो ये होगा सीरीज में। तो ये टेन टेन और ये टेन, ये तीनों हम ले लेते हैं सीरीज में, और ये जो अकेला टेन बच जाएगा ये हो जाएगा पैरेलल में। तो देखो सेम वही चीज़ है। सपोज करो ये जो आर इसको है, जो टेन है इसको हम आर फोर मान लिए, और इसको आर वन, ये आर वन मान लिए, ये are to मान लिए और ये आर थ्री मान लिए। करंट यहाँ पे आया तो ये यहाँ से ऐसे गए जाते गया, यहाँ से डिवाइड नहीं हुआ तो तीनों सीरीज में होते, इन तीनों को हम प्लस कर देंगे। देखो R one R two R three इन तीनों को प्लस कर दिए, और ये जो है ये यहाँ से डिवाइड हो गया था तो ये पैरेलल में हो गया, और जब भी पैरेलल में होता है तो वन बाई हम लोग करके लेते हैं, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पे जो फॉर्मूला यूज़ किया हुआ है वो वन बाई करके लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे पैरेलल में और ये तीनों सीरीज में था तो डायरेक्ट हम इन तीनों को प्लस कर दिए हैं, ओके। अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर लिए टेन और इन तीनों का वैल्यू पुट कर लिए ten plus ten plus ten, तो इस तरह से ten plus ten plus ten thirty हो गया, और इसको सॉल्व किए तो इसका एलसीएम लिया तो थर्टी हो गया, टेन का टेबल थर्टी थ्री बार में आया, थ्री लिख लिए। इसके बाद तो कैलकुलेशन आपको आता ही होगा, इसके बाद इसको आप काट सकते हो या फिर इसे पॉइंट में भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो पॉइंट में कन्वर्ट करने के बाद सेवन पॉइंट फाइव है, यानी डिवाइड कर लोगे आप इस तरह से फोर को थर्टी को फोर से, तो आपका डिवाइड करने के बाद सेवन पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो इस तरह से हमने यहाँ पे इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकाल, यानी आर का वैल्यू निकाल लिया। अब हमें निकालना क्या था, आई। तो आई निकालने के लिए हम लोग फॉर्मूला वही यूज़ करेंगे, we by are.
और भी यहाँ पे जो वोल्ट दिया गया है वो थ्री दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ से आप लोग को मैं क्वेश्चन में दिखा दे रहा हूँ, देख लो यहाँ पे जो वोल्ट दिया हुआ है ये थ्री वोल्ट दिया हुआ है, तो यहाँ पे हमने V के जगह पे ये जो थ्री है वो पुट किया और R का वैल्यू 7.5 हमने यहाँ पे पुट किया, पॉइंट हटाए ऊपर में जीरो चला गया, तो इसको कैलकुलेट किए तो 2.5 आया, इसको पॉइंट में कन्वर्ट कर दिए तो 0.54 आया। हमें करना क्या है, बस कैलकुलेशन। यदि आपको कैलकुलेशन करने आता है तो आराम से इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हो। कॉन्सेप्ट बस आप लोग समझना है आप लोग को कि कब पैरेलल होता है और कब सीरीज में होता है। जब करंट दो भाग में बट जाए तो पैरेलल और चलता जाए तो वो सीरीज। ओके, तो ये हो गया। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट में। अब यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन है, सपोज करो ये यहाँ से इधर करंट आया और यहाँ पे ये एक हम लोग का आर वन हो गया। अब यहाँ पे आने के बाद ये डिवाइड हो जा रहा है दो भाग में, देख लो, ठीक है, यहाँ से ये डिवाइड हो जा रहा है। तो यहाँ से सपोज करो कि यहाँ पे करंट है, यहाँ से डिवाइड हो गया तो ये हो जाएगा पैरेलल में, और यहाँ से डिवाइड हो जाने के बाद ये करंट तो यहाँ पे डिवाइड नहीं हुआ है, ठीक है, ये तो लगातार चलता गया, तो ये होगा सीरीज में, और ये यहाँ से डिवाइड हो जाने के कारण ये सिक्स ओम होगा पैरेलल में, यानी कि one by six, one by R equal to one by six plus one by, इन दोनों को ही प्लस कर सकते हैं, one plus three, one plus three, क्योंकि ये तो सीरीज में था। तो बस ऐसे ही हम लोग कैलकुलेशन करते हैं। यहाँ पे देख लो ये पैरेलल में था तो इस वजह से हमने यहाँ पे वन बाई आर पी लिखा हुआ है। आप इस तरह से यहाँ पे लिख भी सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है कि सीरीज कॉम्बिनेशन वन ओम और थ्री ओम जो है वो पैरेलल कॉम्बिनेशन है सिक्स ओम का। यहाँ पे जो हमने देखा कि वन और थ्री ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है सिक्स ओम का, ठीक है, तो इस वजह से हमने यहाँ पे वन बाई आर पी लिखा हुआ है। आप इसको दूसरे तरीके से भी बना सकते हो, लेकिन मुझे जो आसान प्रोसेस लगा उसके लिए मैं यहाँ पे आप लोग को उसी के अनुसार बता रहा हूँ। तो यहाँ पे वन बाई सिक्स हो गया और ये जो वन और थ्री है इन दोनों को हम डायरेक्ट प्लस कर दिए तो थ्री प्लस वन हो गया। तो इस तरह से जब इसको आप सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने के बाद यहाँ पे इसका जो वैल्यू होगा पैरेलल के लिए जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकलेगा वो 2.4 निकल गया। ओके, अब ये जो 2.4 निकला इन सबको मिला के निकला, ठीक है। सपोज करो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था ये 3.6, तो ये हो गया। अब इन सबको मिला के जो अभी हम लोग का वैल्यू निकला है तो वो यहाँ पे लिखेंगे, और फिर ये जो थ्री ओम है अब यहाँ पे ये थ्री ओम हो गया, तो ये हो गया इस प्रकार से। तो ये देखो यहाँ पे ये लगातार आ रहा है, ठीक है, यहाँ से करंट कहीं डिवाइड नहीं हो रहा है। तो अब ये क्या होगा, अब ये सीरीज में होगा। तो अब हम क्या करेंगे, इन तीनों को प्लस कर देंगे। सो यहाँ पे इस वजह से लिखे हुए हैं कि नाउ 3.6, 2.4 और 3 ohm are in series, their equivalent resistance भी आर एस इज इक्वल इन तीनों को डायरेक्ट प्लस कर दिए तो 9 आ गया। हमें निकालना क्या था, ये तो रेजिस्टेंस निकल गया, ठीक है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम लोगों ने निकाल लिया। हमें निकालना था आई का वैल्यू, तो फॉर्मूला वही यूज़ होगा we by are. ठीक है, इसमें जो वोल्ट दिया गया है वो 4.5 दिया गया है, तो 4.5 हमने ऊपर में लिख लिया, 9 जो वैल्यू आया इसको लिख लिए, इसको कैंसिल कर लिए, कैंसिल कर लेने के बाद वन बाई टू आया, इसको पॉइंट में कन्वर्ट कर लिए। ठीक है, पॉइंट डाले जीरो टू फाइव जा टेन हो गया, तो जीरो पॉइंट फाइव हम लोग का आंसर आया। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन आप लोग बना सकते हो। क्वेश्चन हार्ड नहीं है, बहुत ही आसान आसान है, आप आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। आपके प्रैक्टिस के लिए मैं यहाँ पे आप लोग को दो क्वेश्चन दे रहा हूँ, इन दोनों क्वेश्चंस को आप लोग अच्छे से ज़रूर कर ले। इसका मैं आप लोग को थोड़ा सा बस समझा दे रहा हूँ और इसका आंसर जो निकलेगा वो 6.67 निकलेगा। इसमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है ए और बी के बीच में, तो ध्यान में रखना ए और बी के बीच में ही निकालना है, इसको लेना ही नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन में भी हमें ध्यान में रखना पड़ेगा कि ए और बी बोला या फिर पूरा बोला है। ओके, तो यहाँ से ए और बी के बीच में ही हमें निकालना है इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस। अब देखो सपोज करो यहाँ से करंट आया और ये इस तरह से बट गया तीन भाग में, तो ये तीनों क्या है पैरेलल में है, बट जा रहा है तीन जगह पे, तो पैरेलल हम लोग डायरेक्ट करेंगे one by twenty plus one by twenty plus one by twenty, solve कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है, आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट अगला जो क्वेश्चन नंबर टेन है, ये भी आप लोगों के प्रैक्टिस के लिए मैंने क्वेश्चन दिया हुआ है। इसमें भी हम इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस और करंट निकालना है, और इसमें जो रेजिस्टेंस का वैल्यू निकलेगा वो सिक्स निकलेगा और करंट का वैल्यू टू निकलेगा, यानी टू एम्पियर। तो इसको भी आप लोग सॉल्व कर लेना, आप लोग सॉल्व करके देखो, आराम से आपका ये क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, तो प्रैक्टिस के लिए मैंने यहाँ पे दो क्वेश्चन आप लोग को दिया हुआ है। अब आगे आते हैं, ऐसे मैं आप लोग को ये क्वेश्चन भी अच्छे से ऑलरेडी ऊपर में समझा चुका हूँ। डायरेक्ट ये दोनों देखो पैरेलल में है, करंट यहाँ पे आके डिवाइड हो गया, सपोज करो यहाँ करंट आया दो भाग में डिवाइड हो गया, तो ये तो पैरेलल में हो गया, तो one by three plus one by six कर लेंगे। ओके, तो अब फिर ये हो जाएगा सीरीज में, इसका जो आंसर निकलेगा फोर के साथ प्लस कर देंगे, सिंपल है, आराम से आप इसको बना सकते हो। इसके बाद हम नेक्स्ट आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर अलेवन में। अलेवन नंबर है, an electric motor takes five ampere from A to twenty volt line, determine the power of the motor and the energy consumed in two hour. इसमें निकालना है हमें पावर और एनर्जी, ये दोनों ही दिया हुआ क्या है तो एम्पियर में है। हम यूनिट देख के पता करते हैं कि क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। एम्पियर में है, दैट मीन्स कि आई का वैल्यू दिया हुआ है फाइव एम्पियर और टू ट्वेंटी वोल्ट है, यानी कि V का वैल्यू दिया हुआ है टू ट्वेंटी वोल्ट। तो हमें पावर निकालना है, पावर का फॉर्मूला होता है वी आई। तो यहाँ पे देखो सॉल्यूशन में मैंने पावर का फॉर्मूला लिख लिया है वी आई। V का वैल्यू दिया हुआ है टू ट्वेंटी और आई का वैल्यू दिया हुआ है फाइव, तो टू ट्वेंटी और फाइव इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं तो वन थाउजेंड वन हंड्रेड टेन आया। मल्टीप्लाई करने के बाद इतना आ गया। पावर का यूनिट वाट होता है तो हमने यहाँ पे वाट्स लिख लिया है। ओके, तो एक तो निकल गया पावर, अब हमें निकालना है एनर्जी और इसमें टाइम दिया हुआ है, आवर में है, तो टी का वैल्यू हो गया टू आवर। ओके, तो एनर्जी का फॉर्मूला होता है पावर मल्टीप्लाई टाइम। तो पावर तो अभी हमने ऊपर निकाला था तो इसको लिख लिए, और टाइम दिया हुआ था टू आवर, तो आवर को जब हम सेकेंड में कन्वर्ट करेंगे, एनर्जी निकालने के लिए आपको सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ओके, तो पहले तो हम मिनट में कन्वर्ट किए तो सिक्सटी से मल्टीप्लाई किए, आवर मिनट में कन्वर्ट हो गया। अब फिर से सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए फिर से सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टू मल्टीप्लाई सिक्सटी मल्टीप्लाई सिक्सटी, तो इस प्रकार से सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स हुआ, तो ये हो गया थर्टी सिक्स थाउजेंड और ये टू आगे यहाँ पे लिख दिए। अब जब इन सबको आप मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई करने के बाद इतना आ जाएगा थ्री नाइन सिक्स और इसमें चार जीरो इस प्रकार से हो गया है। अब पॉइंट हमें इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना है, ये जो है स्टैंडर्ड फॉर्म में हम लोग यहाँ पे लाए हुए हैं। तो ये आप लोगों ने एट क्लास में ही मैथ्स में ही पढ़ा हुआ होगा कि कैसे हम लोग लाते हैं। तो एक डिजिट के बाद हम पॉइंट लगाते हैं, थ्री के बाद यहाँ पे पॉइंट लगा हुआ है, ठीक है। मैं यहाँ पे एक बार और लिख ले रहा हूँ, थ्री नाइन सिक्स और इसमें चार जीरो है। तो एक डिजिट के बाद यहाँ पे हम पॉइंट लगाते हैं। तो यदि हम यहाँ पे पॉइंट लगाते हैं तो इसके बाद कितना नंबर है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर है। तो इस वजह से इसमें टेन का पावर सिक्स लिख लिया और ये यहाँ पे थ्री पॉइंट नाइन सिक्स ये जूल में हो गया। अब ये जूल को हम किलो जूल में कन्वर्ट कर दिए हैं क्योंकि एनर्जी निकाल रहे हैं, ये किलो जूल में कन्वर्ट हम इसको कर लेंगे। तो जी किलो जूल में कन्वर्ट करने के लिए हम इसे वन थाउजेंड से डिवाइड कर देते हैं, यानी तीन जीरो आ रहा है तो सिक्स में तीन थ्री जीरो हटा दो तो सिक्स में थ्री घटाएंगे तो थ्री हो जाएगा, दैट मीन्स कि टेन का पावर थ्री। तो ये हो गया हम लोग का answer three point nine six into ten to the power three kilo joule. तो अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। इसमें निकालना क्या है, find the maximum and minimum resistance which can be made by using five resistors each of one by five ohm. इस क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से समझना, हमें निकालना है मैक्सिमम और मिनिमम रेसिस्टेंस। मैक्सिमम कब होता है, जब इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस सीरीज में हो, ठीक है, जब सीरीज में हो तब मैक्सिमम होता है और जब पैरेलल हो तो मिनिमम होता है। तो इस बात का आप लोग याद रखिए, कभी भी मैक्सिमम निकालने के लिए बोलेगा दैट मीन्स कि उसे हम सीरीज में लेंगे, मिनिमम निकालने के लिए बोलेगा तो वैसे कंडीशन पे हम पैरेलल लेंगे। ओके, तो आंसर में हम लोग यहाँ पे लिख लिया रेसिस्टेंस ऑफ ईच रेसिस्टर, प्रत्येक रेसिस्टर का जो रेसिस्टेंस दिया हुआ है वो वन बाई फाइव ओम दिया हुआ है, तो इसे लिख लिए। और टोटल रेसिस्टर्स कितने दिए हुए हैं, फाइव है। ओके, यहाँ पे दिया हुआ है टोटल रेसिस्टर्स कितने हैं, फाइव है, तो यहाँ पे फाइव लिख लिए हैं। अब यहाँ पे जो अभी आप ऊपर मैंने आप लोगों को बोला वही चीज़ बस यहाँ मैंने लिख दिया है कि equivalent resistance is maximum when resistors are in series combination. जब रेसिस्टर सीरीज में होता है तो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस मैक्सिमम होता है। तो हम निकाल हमें निकालना है इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस, और देखो जब सीरीज में आया तो इस प्रकार से फिगर बनेगा, सब में one by five one by five one by five करके है और पाँच रहे तो इस वजह से यहाँ पे पाँच ठो है, one two three four five. Okay, तो सबको बस प्लस कर दे रहे हैं, सबका value one by five, one by five करके यहाँ पे लिखे हुए हैं। सब में नीचे फाइव था, नीचे फाइव लिख लिया, one two three four five, five था, फाइव काट दिए तो आर का जो वैल्यू है वो वन ओम निकल गया। तो ये निकल गया मैक्सिमम के लिए। अब हमें मिनिमम के लिए भी निकालना था, तो मिनिमम के लिए इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस क्या होता है, पैरेलल होता है। तो यही चीज़ हमने यहाँ पे लिख लिया है। और पैरेलल हुआ तो इसका फिगर कुछ इस प्रकार से बनेगा। हो सकता है आपके एग्जामिनेशन में फिगर बनाने के लिए भी दे दे, तो आपको फिगर इस तरह से बना के दिखाना होगा। तो पैरेलल के लिए जो हम लोग फॉर्मूला लेते हैं वो वन बाई आर करके लेते हैं, ठीक है। तो one by R is equal to one by R one plus R two plus R three plus R four plus R five ऐसे करके लिखेंगे। और सबका जो वैल्यू था वन बाई फाइव करके था, तो यहाँ पे देखो वन बाई फाइव करके है, और ये जो फाइव है ऊपर चला गया और फाइव नीचे जो है वन, वन सब में आ गया। तो इस प्रकार से इन नीचे वन है, नीचे वन तो हम लोग लिखते नहीं है, सिंपली क्या करेंगे इन सबको प्लस कर देंगे। ये पाँच बार था तो ये ट्वेंटी फाइव हो गया। वन बाई आर का वैल्यू ये ट्वेंटी फाइव है, तो आर को जब हम ऊपर करेंगे तो वन बाई ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आंसर। चाहे तो इसे आप पॉइंट में भी कन्वर्ट कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट हम आगे आते हैं अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन में, और ये क्वेश्चन दो हज़ार बीस बोर्ड एग्जामिनेशन में भी आया हुआ है। क्वेश्चन है two lamps rated hundred watt two hundred twenty volt and ten watt two hundred twenty volt are connected in parallel to two twenty volt supply, calculate the total current through the circuit. हमें निकालना है टोटल करंट, और इसमें क्वेश्चन में अगर हम देखें तो दो लैंप दिया हुआ है, एक में हंड्रेड what है और दूसरा टेन what का है, और दोनों में यहाँ पे वोल्टेज जो है टू हंड्रेड ट्वेंटी वोल्ट ही है। तो करंट हम लोग किस प्रकार से निकालेंगे, देखो यूनिट जो है वो वॉट है, ठीक है, यानी दो पावर दिया हुआ है, पावर का वैल्यू दिया हुआ है। तो हम P1 का वैल्यू एक में ले सकते हैं हंड्रेड what और दूसरे में हम लोग P2 का वैल्यू ले लेंगे टेन what, यानी P1 hundred watt और P2 ten watt, इसे लिख लेंगे। और वोल्टेज जो है V दोनों का सेम है 220 वोल्ट, तो हम V is equal to ऐसे लिख लेंगे, ठीक है। हमें निकालना है टोटल करंट यानी I। आपने अभी कुछ देर पहले एक फॉर्मूला पढ़ा हुआ है P is equal to V I, तो यहाँ से अगर हम I का फॉर्मूला निकालेंगे तो P by V हो जाएगा, ठीक है। I का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, I का फॉर्मूला हो जाएगा P by V, और इसमें दो पावर है तो इस वजह से P1 लेंगे, और V तो दोनों में सेम है 220 करके, तो यहाँ पे फॉर्मूला I1 का क्या हो जाएगा P1 by V, okay. और P1 का वैल्यू 100 था, V का वैल्यू 220 था, तो इसे लिख लिए और जीरो जीरो कैंसिल किए तो टेन बाई ट्वेंटी आया। इसी प्रकार से हम I2 का भी वैल्यू निकालेंगे, P2 by V हो जाएगा, P by V, इसमें P2 का वैल्यू 10 है, P2 hundred twenty लिख लिए, जीरो जीरो काट दिए, वन बाई ट्वेंटी टू आया। तो यहाँ पे I1 और I2 दो वैल्यू निकाल लिए, हमें निकालना था टोटल करंट, तो दोनों को प्लस कर देंगे, इन दोनों को प्लस कर देंगे। देखो यहाँ पे प्लस कर दिए हैं, प्लस करने के बाद सॉल्व कर लेना, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर आ जाएगा, यही आंसर हो जाएगा।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर इसमें बी भी दिया हुआ है, इसमें है two resistors X and Y of resistance two ohm and three ohm respectively are first joined in parallel and then in series. अब इसमें दो रेसिस्टर्स है, एक है एक्स और वाई, सपोज कर लो एक एक्स है दूसरा वाई है, और इसका रेजिस्टेंस दिया हुआ है टू और थ्री, ठीक है। तो पहले इसको पैरेलल में कनेक्ट किया जाता है, इसके बाद फिर इसी को सीरीज में कनेक्ट किया जाता है, और इसका यहाँ पे वोल्टेज भी दिया गया है फाइव ओम, ठीक है। तो पहले हमें क्वेश्चन में वन में पूछा गया है कि draw circuit diagrams to show the combination of resistors in each case. दोनों केस के लिए, पैरेलल और सीरीज के लिए किस प्रकार से हम सर्किट डायग्राम को कर सकते हैं और डायग्राम हम किस प्रकार से बनाएंगे, इसके लिए हमें पहले डायग्राम बनाना है। तो देखो डायग्राम ऐसे हम लोग बनाएंगे पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए, और सीरीज के लिए हम लोग इस प्रकार से बनाएंगे, ठीक है। पैरेलल के लिए यहाँ पे हम दोनों रेसिस्टर्स को रखेंगे और जो फाइव वोल्ट है यहाँ पे हम इस प्रकार से लिख लेंगे। तो ये तो हो गया सर्किट डायग्राम, ठीक है। फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन यहाँ पे हमें सर्किट डायग्राम निकालने के लिए बोला था। अब क्वेश्चन नंबर टू लिख रहा है कि कैलकुलेट द वोल्टेज, हमें निकालना क्या है, voltage across the three ohm, three ohm यानी आर का जो वैल्यू है वो थ्री दे दिया गया है, resistors in the series combination, series combination के लिए। तो सीरीज कॉम्बिनेशन हम लोग का कौन सा था, सीरीज कॉम्बिनेशन ये वाला था, ओके। तो सीरीज कॉम्बिनेशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट इन दोनों को प्लस कर लेते हैं। तो जो नेट आर निकलेगा वो क्या निकलेगा, इन दोनों को डायरेक्ट प्लस कर लेंगे तो दो और तीन पाँच, और आई का फॉर्मूला वही वी बाई आर होता है, तो वी बाई आर हम पुट कर लिए। वी का वैल्यू ये जो फाइव वोल्ट है ये हो गया, और ये जो फाइव यहाँ पे आया आर का वैल्यू नीचे फाइव लिख दिए, इसको इसको काट लिए तो वन आया, ये आई का वैल्यू निकला, ठीक है। ध्यान में रखना ये किसका वैल्यू निकला, आई का वैल्यू वन निकला। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या बोला था, यहाँ पे आप ध्यान दो, क्वेश्चन में बोला था कि थ्री ओम रेसिस्टेंस के लिए हमें वोल्टेज निकालना है, ठीक है, वोल्टेज थ्री ओम रेसिस्टेंस के लिए। तो इस बार जो थ्री ओम के लिए बोला गया यानी आर का जो वैल्यू है वो थ्री ओम है, और हमें निकालना क्या था, वोल्टेज, यानी वी का फॉर्मूला क्या होता है, I R, और आई का वैल्यू हमने अभी यहाँ पे क्या निकाला, वन, तो आई के जगह पे वन पुट कर देंगे और इस थ्री का वैल्यू हम यहाँ पे आर की जगह पुट कर देंगे, थ्री वन जा थ्री, तो इस तरह से इसका आंसर यहाँ पे थ्री निकल जाएगा। तो ये यहाँ पे इसका कैलकुलेशन हो गया। एक लास्ट क्वेश्चन है, तो चलो इसको भी सीखते हैं। ये वन मार्क्स में भी 2020 एग्जामिनेशन में आया था, ठीक है, वन मार्क्स में 2020 बोर्ड परीक्षा में ये क्वेश्चन भी आया हुआ है। A cylindrical conductor of length L and uniform area of cross section A has resistance R. Another conductor of length 2.5 L and resistance 0.5 R of the same material. तो find the area of cross section, हमें निकालना है area of the cross section. अब देखो ये जो L है, ये L का वैल्यू दिया हुआ है, लेंथ का वैल्यू, तो इसमें दो L दिया हुआ है, देखो ये पहला और एक इधर भी है, तो इस वजह से हम इसको दो भाग में बना रहे हैं। एक L1 का वैल्यू हम L ले लिए और L2 का वैल्यू 2.5 ले लिए। इसी तरह से यहाँ एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन एक में A दिया हुआ है तो A1 ले लिए यहाँ पे A, और यहाँ पे area of cross section A2 का वैल्यू हमें फाइंड करना है, तो A2 का वैल्यू हम फाइंड कर रहे हैं, इस वजह से यहाँ पे ऐसे लिखे हुए हैं।
और इसमें एक और चीज़ दिया हुआ है रेसिस्टेंस आर, तो आर वन इधर हम आर ले लिए और इसका रेजिस्टेंस दिया हुआ है जीरो पॉइंट फाइव आर, तो इसको हम जीरो पॉइंट फाइव यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सारा वैल्यू हम पुट कर लिए। हमें निकालना है area of the cross section, यानी कि ये जो ए टू का वैल्यू है ये हमें फाइंड करना है। आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा रेसिस्टिविटी में, resistivity area of the cross section का फॉर्मूला पढ़ा होगा, A is equal to rho L by R, ये आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा। इसी को हम R is equal to rho L by A ऐसे भी फॉर्मूला लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें दो मटेरियल है तो इस वजह से इसमें एल वन ए वन लिखे हुए हैं, एल टू ए टू लिखे हुए हैं, आर वन आर टू लिखे हुए हैं। तो इसमें से हम आर वन का वैल्यू निकाल लिए, rho L one by A one और R two is equal to rho L two by A two, ठीक है। इस तरह से दो हम लोग यहाँ पे वैल्यू फाइंड कर लिए हैं। अब इन दोनों के लिए जो रो रहेगा वो सेम मटेरियल का है तो सेम रो रहेगा, ओके। तो दोनों का में रो का वैल्यू इक्वल ही रहेगा, तो इस वजह से हम इसको हम यहाँ पे आ, ऐसे लिखे हुए हैं, rho is same as material same, material same, इस वजह से रो का वैल्यू सेम होगा। अब इसके बाद हम R one by R two कर दिए, तो rho L one by A one ऊपर में लिख लिए और rho L two by A two नीचे यहाँ पे लिख लिए। रो रो कैंसिल हो गया, L one by A one यहाँ पे लिख लिए और ये जो ए टू है ऊपर चला गया और एल टू यहाँ पे आ गया, तो R one by R two का वैल्यू ये हो गया। अब इसके बाद यहाँ पे सिंपली क्या करना है, जितना भी वैल्यू है ये यहाँ पे पुट कर देना है। तो सारा वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर दिए, आर वन का वैल्यू आर, आर टू का वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव आर जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, फिर एल वन का वैल्यू एल दिया हुआ था क्वेश्चन में, ए वन का वैल्यू ए दिया हुआ था, ए टू हमें निकालना था और एल टू का वैल्यू टू पॉइंट फाइव एल दिया हुआ था। ये एल और ये एल कैंसिल हो गया, ये आर और ये आर कैंसिल हो गया। अब इसके बाद हम यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दिए हैं, zero point five multiply A two, ठीक है, ए टू मल्टीप्लाई जीरो पॉइंट फाइव और इधर वन को टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और ये ए भी है तो रहने दिए इसको हम यहाँ पे, ओके। अब ये 0.5 इसके नीचे आ गया, बस इसको सॉल्व कर लेना, ठीक है। A two is equal to यहाँ पे मैं सॉल्व करके भी दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे 0.5 ऐसे हो जाएगा, पॉइंट के बाद एक नंबर दोनों में कैंसिल कर दिए, फाइव का टेबल ट्वेंटी फाइव फाइव बार में आया, तो ए टू का वैल्यू कितना हो जाएगा फाइव ए, तो ये हम लोग का आंसर हो गया। तो इस प्रकार से ये फोर्टीन क्वेश्चन है जो कि मैंने आज आप लोग को दिए हुए हैं और जितने भी Numericals हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए और प्रैक्टिस के लिए भी काफ़ी ज़रूरी है कि इन Numericals को आप लोग अच्छे से सॉल्व करो। और मैं आप लोग को कुछ पीडीएफ भी दूंगा Numericals का, उन क्वेश्चंस को भी आप लोग बनाना और Numericals आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस चैप्टर से बनाने की कोशिश करना। नेक्स्ट वीडियो में और भी चैप्टर से मैं आप लोग को इसी तरह से important Questions देता रहूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.